हम कृषि की बात करते हैं तो पूरे पंजाब, हरियाणा, इवन बहुत सारे क्षेत्रों में मोनोक्रॉपिंग है। धान, गेहूं तो बड़ा क्षेत्र गेहूं का, धान का बड़ा गेहूं, और शायद बाहर विदेशों में भी ये है, बड़ा ह्यूज लैंड है उनके पास बहुत सारा, तो एक ही करते हैं जिससे मशीन से एक साथ कटाई, एक साथ निदाई, एक साथ गुड़ाई, एक साथ लगना हो सकता है।
बिल्कुल।
भारत छोटे छोटे टुकड़े ज़मीन के हैं, आजकल बड़ा परिवार नहीं छोटा परिवार हो गया, एक एकड़ ढाई एकड़ ऐसी ज़मीन मिलती है। इसमें जब हम मोनोक्रॉपिंग की सॉरी क्रॉपिंग की बात करते हैं कि अलग अलग फसल हम कैसे लगाएं, मल्टीक्रोपिंग की बात करते हैं, मल्टी लेयर की बात करते हैं, तो उसका एक मॉडल क्या है कि किसके साथ क्या लगाएं, किसके साथ कौन सी फसल सहफसली हो सकती है जिससे दोनों एक दूसरे के पूरक बन के अल्टीमेटली वो किसान के लिए लाभदायक सिद्ध हो, आर्थिक रूप से भी, पर्यावरणिक रूप से भी।
हाँ, ये हमारी मेंढबंदी, मेंढबंदी, मेंढबंदी क्या है कि हमारे पास क्या है, मेंढबंदी भी एक कलेश बन गया।
मेड़बंदी। हम्म। हम्म।
जब से खेतों के बंटवारे हुए तो जमीन का एक बड़े विवाद का कारण हमारी मेंढ है।
हम्म।
दूसरा, जब ऑर्गेनिक फार्मिंग आई तो दूसरे खेत की कोई आ, ऐसी क्रिया, ऐसी वस्तु जो मेरे खेत को नुकसान दे दे, आ, कोई उसमें संक्रमण ना हो जाए, तो उसको क्या कैसे मैं रोकूं, ये भी एक सवाल खड़ा हो गया।
हम्म। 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 हम्म।
तो जैविक खेती में बफर जोन का एक सवाल खड़ा हुआ और खेत की मेंढबंदी के झगड़े थे। तो एक तो हमने पहला काम ये किया कि मेंढबंदी को खेत के मेंढ से ढाई से तीन मीटर अंदर ले गए,
हम्म। मेड़ से अंदर, हम्म।
मेंढ से अंदर, क्योंकि बराबर वाला किसान भी तो हमारा ही मित्र है, तो हमने उसके मेरे पौधे लगाने से उसको कोई तकलीफ ना हो जाए, तो मैंने उसके साथ सहमति के आधार पर अपनी खेत पर एक बफर जोन बनाने का निर्णय लिया।
हम्म। नुकसान ना हो। हम्म। हम्म।
और बफर जोन में हम चार प्रकार की फसलें लेते हैं।
हम्म।
पहला क्या है, उसमें एक टिम्बर प्लांट, जैसे उत्तर भारत में हमने देखा मोहगनी बहुत अच्छा है, मीलिया डूबिया बकाइन की एक किस्म है बहुत अच्छा है, और चंदन के पौधे खूब अच्छे यहाँ होते हैं, और भी पौधे हो सकते हैं।
हम्म। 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 सागौन भी इसमें शामिल है?
सागौन छोटे किसान के लिए ठीक नहीं है, पॉपुलर भी ज़्यादा अच्छा पौधा नहीं है, लेकिन जिन जो पौधे बीजू हैं, क्योंकि कई कुछ पौधे से जैसे यूकेलिप्टस है, पौधा तो वो भी है, बीजू भी है, लेकिन कारण क्या है कि वो कई बार जमीन में पत्ते और पानी की संरचना में थोड़ा सा असंतुलन करता है, ऐसा देखा गया है।
पॉपुलर, हम्म। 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 हम्म।
पर मुझे तो ज़्यादा अभी भी ये नोट में नहीं आया कि मैंने वो कोई नुकसान के लिए धरती पैदा करेगी, ऐसा तो नहीं है।
हम्म।
पर फिर भी मैं कहूँगा कि किसी किसान को प्रयोग करना तो वो यूकेलिप्टस भी लगा सकता है।
ठीक।
लेकिन मूल बात क्या है कि वो जो हमको तीन तीन मीटर की दूरी पर लगाने, तीन मीटर अंदर लगाने और उस बाउंड्री में तीन तीन मीटर की दूरी पर लगाने और फिर उसके हर तीन मीटर के बीच में एक फलदार पौधा लगाना है।
हम्म। हम्म।
जैसे दो टिम्बर प्लांट लगा दिए तो एक हमने केला लगा सकते हैं, नींबू लगा सकते हैं, पपीता लगा सकते हैं, आड़ू लगा सकते हैं, नाशपाती लगा सकते हैं, ऐसे पौधे जो ज़्यादा ना फैलते हैं और ज़्यादा ऊंचे भी नहीं जाते हैं।
हम्म। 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 तो दो टिम्बर के बीच की दूरी
दो टिम्बर के बीच में तीन मीटर की जगह रहती है।
तीन मीटर।
प्लांट, प्लांटों में खूबी है, आप जंगल में देखोगे ना, प्लांट सटकर खड़े रहते हैं, वो तो हमारी बफर जोन है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब ये लगाने के बाद हमने क्या किया कि जो तीन मीटर जगह खाली पड़ी है खेत की मेंढ से लेकर और तीन मीटर अंदर तक, उसमें हम कोई पशुओं के लिए चारा या फिर ऐसी जड़ी बूटियों को जगह देते हैं जिनमें हमारे खेत का संरक्षण भी हो जाए, शोधन भी हो जाए, सुरक्षा भी हो जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे सतावर की किस्म है, आराम से आराम से किसान चाहेंगे तो डेढ़ दो वर्ष की फसल है, लेकिन बार बार निकालते रहो, लगाते रहो, उसमें क्रम बना रहेगा।
हम्म। लगभग साल भर की फसल, साल भर डेढ़ सौ डेढ़ सौ दो सौ। हम्म। हम्म।
उसमें सबसे बड़ी खूबी है कि वो पोषण के लिए बहुत अच्छी फसल है, वैल्यू एडिशन के लिए बहुत अच्छी फसल है, और बड़ी फसल यह है कि वो खेत में किसी जानवर को नहीं घुसने देती, तो संरक्षण भी हो गया।
हम्म। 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 घुसने नहीं देता। हम्म।
अब इन तीनों चीज़ों को, चारों चीज़ों को कुछ उनके पौधों के नीचे कंद वाली चीज़ें लगाते हैं, तो इनसे क्या पता लगा कि खेत की मेड़ से ही उसको एक लाख से ज़्यादा की आमदनी प्रतिवर्ष हो गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे कोई पौधा हमारा दस वर्ष में कटेगा, कोई पौधा हमको एक वर्ष से आमदनी देगा, कोई कंद हमको आठ महीने में आमदनी देगा और कोई कंद हमको डेढ़ साल में आमदनी देगा, लेकिन वो देगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जितनी देगा, जब उसको हम क्रम से जोड़ते हैं महीनों में या वर्ष में, तो एक अच्छी आमदनी आ जाती है।